हे गाइस, कैसे हैं आप? आज हम बनाएंगे बहुत ही यम्मी टेस्टी और एकदम डिफरेंट तरीके से करेले, भरवा करेले बनाएंगे, साथ में आलू और प्याज। और गाइस ये एक बार बना लेंगे, हफ्ता दस दिन कहीं ख़राब नहीं होंगे। तो मैं इन करेलों को छील लेंगे जैसे हल्का हल्का हम। तो गाइस ये इतने यम्मी टेस्टी बनते हैं, बच्चे क्या बूढ़े क्या, हर किसी को ये करेले पसंद आते हैं, सबके फेवरेट हो जाते हैं। तो ज़रूर बने रहिएगा मेरे साथ और पूरी रेसिपी देखिएगा। और अगर आपने मेरे अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। देखिए गाइस, मैंने करेलों को छील लिया था हल्का हल्का पिलर से, और अब मैंने प्याज लिए हैं। प्याज के चार पीस करेंगे, जो अंदर का पार्ट है वो अलग रख लेंगे, जो बाहर के पीसेस है ना वो अलग रख लेंगे। देखिए गाइस, एकदम सेपरेट सेपरेट कर लेंगे। मैं एक बार आपको दोबारा बता देती हूँ करके। जैसे कि हमने प्याज लिया, उसके हमने चार पीसेस करेंगे और अंदर का पोर्शन अलग कर लेंगे और बाहर का अलग रख लेंगे। अब मैंने जहाँ ले लिया आलू, इनको भी मैंने छील लिया था। इनको हम जैसे चिप्स कटिंग करते हैं ना गाइस, चिप्स तो पतले पतले होते हैं हम, लेकिन इसको पतला ना करके थोड़ा थिकनेस में हल्का मोटा आधा इंच का होना चाहिए ये पीस। अगर आप इसको चिप्स स्टाइल में नहीं काटना चाहते हैं तो आप इसके बड़े आलू को छील करके सेंटर में एक ही कट लगाइए और हल्का बड़ा बड़ा पीसेस में कटिंग कर सकते हैं। देखिए ऐसे भी मीडियम, ज़्यादा पतला मत कीजिएगा, सिर्फ हल्का ही होना चाहिए, जिससे बहुत ही अच्छे ये टेस्टी यम्मी बनेंगे। तो मैं इनको पानी में भिगो दूंगी जिससे इनका कलर चेंज ना होए, नहीं तो ये काले पड़ जाएंगे। बाकी तब तक हम तैयारी कर लेते हैं। तो गाइस मैंने करेले अच्छी तरह से छील लिए थे। अब हम क्या करेंगे, ऊपर की डंडी जिधर लंबी पूंछ होती है ना गाइस, वो नहीं काटेंगे और हल्का सा ऊपर से कटिंग करेंगे टॉप से, और साथ में एक चम्मच की सहायता की बैक साइड होती है ना चम्मच की, उसकी स्पून की सहायता से हम इसके अंदर हल्का सा करेले में वो करेंगे। तो देखिए गाइस टोटली अंदर से खाली हो जाएगा। जैसे मैं एक बार आपको दोबारा बता देती हूँ। जैसे चम्मच लिया हमने, हल्का सा कट लगाया हमने करेले के अंदर चाकू की सहायता से, और उसके बाद हमने इसको हल्का सा प्रेस करेंगे। मैं एक सेकेंड दो सेकेंड में जो करेला हमारा खाली हो जाता है। नहीं तो हमें अक्सर होता है कि कितना टाइम लग जाता है करेले खाली करने में। ये बहुत ही ईजी टिप्स है। सारे करेले मैंने गाइस खाली कर लिए हैं। अब इसके अंदर हम लगा देंगे हल्का हल्का नमक, ज़्यादा नहीं लगाएंगे, थोड़ा सा ही नमक डाल देंगे और साथ में थोड़ी सी हल्दी ले लेंगे और इन करेलों के ऊपर सबको लौट-पोट कर देंगे, जैसे ऊपर नीचे करके, जिससे सारा नमक हल्का फुल्का जो भी हमने डाला है, हल्दी डाली है, हर एक करेले के ऊपर लग जाए। अच्छी तरह से स्प्रेड कर देंगे जानी। अब मैं इसको रख दूंगी साइड पे। अब हम क्या करेंगे, जो हमने खाली मिक्सचर किया था ना गाइस, उस फिलिंग निकाली है हमने करेले की, वो ले लेंगे। और साथ में हमने जो प्याज के एक बड़ा साइज़ काटा था, एक अंदर के पोर्शन रखा, जो अंदर वाला पोर्शन था छोटे वाला गाइस, इसको मैं आप चॉपर की सहायता से बारीक कर सकते हैं और चाकू से भी बारीक बारीक इसको कटिंग कर लीजिए। जो बाहर का पोर्शन है ना, उसको एज it is रहने दीजिए, उसको मत छेड़िएगा।
चार से पाँच प्याज लिए हैं, आप क्वांटिटी ज़्यादा कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो देखिए गाइस, अब मैंने सारा मिक्सचर मिला दिया है, करेले के अंदर का भी फिलिंग और साथ में प्याज भी बारीक कटे हुए। अब मैं एक पैन लूँगी, उसके अंदर मस्टर्ड ऑयल को गर्म करूँगी और गैस को कर दूँगी हल्का मीडियम, बस स्लो नहीं करेंगे, मीडियम रखेंगे। तो मैंने जहाँ डाल दिया मीठी सौंफ जो होती है ना सौंफ है ना हरी वाली, वो साथ में जीरा और अजवाइन डाल देंगे, दो चार चुटकी हींग की भी डाल देंगे और साथ में मैंने डाल दिया जी अपना प्याज बारीक कटा हुआ और साथ में मिक्सचर फिलिंग वाला जो हमने अंदर से निकाला है करेले के अंदर से। तो गाइस इस, इसको हम हल्का हल्का फ्राई कर लेंगे, जैसे चार से पाँच मिनट लगेंगे इस टोटल, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। मीडियम गैस पे ही कीजिएगा, फुल गैस पे मत कीजिएगा, नहीं तो जो जल जाएगा मसाला सारा ख़राब हो जाएगा। देखिए अब मैंने जहाँ पे जो हमने आलू गोल गोल काटे थे और दूसरे पीसेस काटे थे और जो प्याज की बाहर की साइड थी ना, बड़े पीसेस वाले थे प्याज, उनको आपस में मिलाऊंगी और इनको मैरिनेट कर लेंगे। जैसे मैंने जहाँ पे डाल दूँगी नमक, साथ में हल्दी पाउडर डाल देंगे और साथ में रेड चिल्ली पाउडर डाल दूँगी। देखिए अच्छी तरह से इसको आपस में मिला देंगे। एक बार आप ज़रूर मेरे तरीके से बना के देखिएगा इस आपको बहुत ही पसंद आएंगे। देखिए गाइस अब मैंने हल्का मसाला मेरा काफ़ी अच्छी तरह से रोस्ट हो गया है। करेले भी हमने मैरिनेट कर नमक लगा के छोड़ दिए हैं और हमने प्याज और आलू को भी। अब हम इस मसाले के अंदर डालेंगे नमक, हल्दी पाउडर और साथ में डाल देंगे रेड चिल्ली पाउडर और साथ में धनिया पाउडर और साथ में डाल दूंगी आमचूर। और आमचूर गाइस हम दो से ढाई चम्मच डाल देंगे, जिससे अच्छे तरीके से प्रॉपर खट्टापन आ जाएगा। अगर आप हल्का खट्टा कम खाना चाहते हैं तो क्वांटिटी कम कर दीजिएगा आमचूर की। और साथ में मैं डाल दूँगी शुगर, जहाँ एक से दो चम्मच डाल दीजिए, जिससे हमारे जो खट्टे मीठे करेले बहुत ही अच्छा मसाला तैयार होता है। अगर आप यहाँ पे चीनी भी स्किप करना चाहते हैं कर सकते हैं, लेकिन अगर मेरा माने तो चीनी ज़रूर डालिएगा, इससे करेले बहुत ही यम्मी टेस्टी एकदम डिफरेंट फ्लेवर का तैयार हो जाता है। गाइस देखिए मसाला काफ़ी अच्छे से भुन गया है। अब दो से मैक्सिमम दस मिनट मसाले को लगे हैं, इसको मैं ठंडा होने रख दूँगी। अब हमने ले लिए हैं करेले, जो हमने नमक लगा करके हल्दी लगा के रखे थे ना, इनको हम हल्का सा निचोड़ेंगे, प्रेस करेंगे। देखिए गाइस पूरा पानी करेले ने नमक लग के छूट गया है। सारे करेलों में से मैं पानी इसी तरीके से निचोड़ दूंगी, जो थोड़ा बहुत था। देखिएगा सारा निकल गया। अब करेले हमने मसाला भी ठंडा हो गया है, करेले हमने सारे निचोड़ दिए हैं। अब इसके अंदर वन बाय वन करके मैं सारा मसाला इस करेलों में फिल कर दूंगी। मसाला गाइस अच्छी तरह से अच्छे तरीके से मतलब पूरा फिल करिएगा, जिससे करेले खाली खाली ना रहें। तो गाइस जहाँ मैंने सारे करेलों को फिलिंग कर लिया था, अब मैं जहाँ पे ले लिया दो से ढाई कड़छी सरसों का तेल, सेम वही बर्तन लिया है गाइस, उसको साफ़ कर लिया था, बर्तन ज़्यादा गंदे नहीं करेंगे हम। तो गाइस जहाँ मैंने डाल दिया करेले और गैस को किया है मीडियम। पहले हमने फुल गैस पे गरम तेल कर लिया था, फिर हमने स्लो कर दिया गैस को। अब हमने मीडियम रखा है और सारे करेले मैं इसके अंदर वन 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 करके पैन में डाल दूँगी और ऊपर से डाल दूँगी हमने जो मैरिनेट करके रखे थे ना आलू और साथ में प्याज, ये सारे हम इसी के अंदर डाल देंगे। ये गाइस बहुत ही यम्मी टेस्टी बनते हैं। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया और मेरे साथ बने हुए मेरी वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सब्सक्राइबेशन इसकी पूरी बिल्कुल से फ्री है, कोई आपका एक्स्ट्रा डाटा नहीं जाता, कोई आपकी एक्स्ट्रा पैसे नहीं लगते हैं। तो गाइस इसको मैंने ढक्कन लगा दूँगी, पाँच से दस मिनट हम इन करेलों को बिल्कुल भी नहीं छेड़ेंगे, ना ही ऊपर नीचे करेंगे। देखिए पाँच से दस मिनट के बाद मैंने करेलों का ढक्कन ढक दिया था, अब मैं चेक करूँगी तो देखिए कितने अच्छे हमारे करेले नीचे से हल्के फ्राई हो गए हैं। तो गाइस मैं सारे करेलों को ऊपर नीचे कर दूँगी, मसाले को भी और आलूओं को भी, जिससे कि ये अच्छे तरीके से पक जाएंगे। हम दोबारा से फिर इसका ढक्कन लगा देंगे और इसको फिर पाँच से दस मिनट के लिए ढक्कन लगा करके छोड़ देंगे, जिससे कि ये करेले हमारे बहुत ही अच्छी तरह से अंदर तक पक जाएंगे और जो ये आलू हैं वो भी। अब मैंने दोबारा से फिर निकालूंगी पाँच से दस मिनट के बाद। मैक्सिमम गाइस इसके अंदर करेले पकने में आपको बीस से पच्चीस मिनट लगेंगे। जैसे हल्का देखिए घी भी रिलीज़ हो गया है। अब मैं इसको दोबारा फिर हल्का सा ढक्कन लगा देंगे। देखिए आलू भी हमारे बहुत ही अच्छी तरह से फ्राई होने लग पड़े हैं और सिर्फ दो से ढाई कड़छी टोटल हमने डाली है। कोई करेलों को फ्राई नहीं किया है हमने, कोई कुछ नहीं किया है। ये उसी के अंदर हमारे आलू भी फ्राई हो रहे हैं, शैलो फ्राई बन रहे हैं जो करेले गाइस बहुत ही यम्मी टेस्टी। एक बार बना लेंगे, हर बार आप इसी तरीके से बनाएंगे क्योंकि बच्चों की फेवरेट आलू हो जाएंगे और पूरा फ्लेवर हमारा करेलों का जो होता है ना वो आलूओं के अंदर आ जाता है और प्याज के अंदर भी आ जाता है। जब हम इस तरीके से करेले आलू और प्याज बनाते हैं, एकदम डिफरेंट तरीके से बना रहे हैं गाइस, तो ज़रूर लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब भी कीजिएगा। देखिए करेले बहुत अच्छी तरह से पक पक गए हैं और घी भी रिलीज़ हो गया है। अब हम जिसमें सर्व करने हैं उस बाउल में मैं इनको करेलों को शिफ्ट कर लूँगी। देखिए आलूओं को कितना अच्छा कलर सुंदर, बिल्कुल गुलाबी गुलाबी आलू हैं। करेले भी हमारे बहुत ही अच्छी तरह से तैयार हो गए हैं। आप बना करके आप छुट्टियों में कहीं जा रहे हैं तो अपने खाना टिफ़िन में साथ लेके जा सकते हैं। अगर आप खुद बाहर जा रहे हैं तो इसको फ्रिज में बना करके स्टोर करके भी रख सकते हैं। आराम से पीछे से हस्बैंड खा सकते हैं आपके इन करेलों के साथ। फुल्का खाइए, परोठा खाइए, हस्बैंड के टिफ़िन में लंच में खाइए, डिनर में खाइए, चाहे एक दाल बनाइए उसके साथ खाइए। करेले बहुत ही यम्मी टेस्टी हैं। अगर आपको पसंद आए हैं तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब।